दोस्तों, आज 11 जून 2022 को Astron Paper and Board Mills Limited के क्वार्टर फोर के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं except earning per share. Q4 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 143 करोड़ 21 लाख है। Q3 में ये 141 करोड़ छप्पन लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 143 करोड़ बिरासी लाख था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 0.43% की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 1.17% बढ़ा है। Q4 में टोटल रेवेन्यू 143 करोड़ अड़सठ लाख है, जो Q3 में ये 141 करोड़ बहत्तर लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 145 करोड़ चौवन लाख था। तो टोटल रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 1.27% की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 1.39% बढ़ा है। Q4 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स इक्यावन लाख तिरसठ हज़ार है, जो Q3 में ये पाँच करोड़ छब्बीस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये दस करोड़ तैंतालीस लाख के आसपास था। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पंचानवे परसेंट की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये नब्बे परसेंट गिरा है। Q4 में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इकतीस लाख नवासी हज़ार है। Q3 में ये तीन करोड़ इकतालीस लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये छः करोड़ उन्यासी लाख था। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पंचानवे परसेंट की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग इक्यानवे परसेंट गिरा है। क्वार्टर फोर में अर्निंग पर शेयर छः पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तिहत्तर पैसे था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये एक रुपये छियालीस पैसे था। तो अर्निंग पर शेयर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग छियानवे परसेंट की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग बिरानवे परसेंट गिरा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का एबिटा मतलब earning before interest tax depreciation and amortisation चार करोड़ चौबीस लाख है, जो Q3 में ये नौ करोड़ उनचालीस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये चौदह करोड़ के आसपास था। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग सत्तर परसेंट की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो एबिटा लगभग पचपन परसेंट गिरा है। और अगर हम लोग एबिटा के मार्जिन को देखें तो क्वार्टर फोर में एबिटा का मार्जिन 2.96% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 6.64% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 9.74% था। तो आप देखिए एबिटा के मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी गिरावट हुई है। तो दोस्तों हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर फ्लैट दिख रहा है। और इस कंपनी के पीबीटी, पैट और ईपीएस में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी गिरावट हुई है। और इस कंपनी के मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है, तो मार्जिन भी अच्छे खासे दबाव में दिख रहा है। दोस्तों अब तो हमें मंडे को मार्केट ओपन होने के बाद ही पता चलेगा कि ऐसे रिजल्ट पर मार्केट कैसे रिएक्ट करता है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।